हेलो दोस्तों, तो जैसे कि आपने यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये एक class D amplifier board है, जो कि दोस्तों ये जो हंड्रेड वाट का पावरफुल आउटपुट दे देता है। तो दोस्तों आज जो है हम इस वाले amplifier board को जो है subwoofer Amplifier में कन्वर्ट करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो बिल्कुल स्किप ना करें, स्टेप बाय स्टेप जो मैं आपको पूरी जानकारी देता रहूँगा। और दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मैं ऐसे ही टेक्निकल वीडियोस आपके लिए बनाते रहता हूँ। तो आइए दोस्तों अब हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले जो है इस amplifier board के बारे में हम थोड़ा सा जान लेते हैं। तो दोस्तों इसका जो मॉडल नंबर है वो XHM542 है। और दोस्तों इसके अंदर जो आईसी यूज़ किया गया है वो TPA3116 है, जो कि दोस्तों काफ़ी हेवी यहाँ पर इसका जो परफॉर्मेंस हमको देखने को मिलने वाला है। और दोस्तों अगर आपको इसके बारे में और डिटेल्स में जानना है तो दोस्तों ऑलरेडी जो है मैंने इस पर एक वीडियो चैनल पर डाला हुआ है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो देख लीजिए, उसका लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। साथ ही साथ ऊपर आए बटन में आपको इसका वीडियो मिल जाएगा। तो दोस्तों अभी हम जो इसका थोड़ा सा बेसिक इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर जो इस प्रकार से तीन कनेक्टर हमको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। यहाँ से हमारा wiring कनेक्शन होगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर इन लिखा हुआ है, यानी कि दोस्तों यहाँ पर जो हमारा ऑडियो इनपुट होगा। और यहाँ से इस प्रकार से यहाँ पर प्लस माइनस का यहाँ पर साइन दिया गया है। यहाँ पर जो है इस प्रकार से एक जो यहाँ पर छोटा सा जो है यहाँ पर वो ट्रिमर यहाँ पर लगाया हुआ है, जो कि दोस्तों इससे जो है हमारा वॉल्यूम कंट्रोल होगा। और देखिए दोस्तों यहाँ पर वीसीसी यहाँ पर भी माइनस और प्लस यहाँ पर साइन दिया गया है। तो दोस्तों यहाँ से जो है हमारा पावर सप्लाई इनपुट होगा। और दोस्तों हम जो इसको 12 वोल्ट से 24 वोल्ट तक इसको हम सप्लाई इनपुट में दे सकते हैं। और देखिए दोस्तों यहाँ से जो है आउटपुट का साइन हमको देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों यहाँ से जो है इसको हम स्पीकर कनेक्ट करेंगे। तो दोस्तों ये जो है सिर्फ single channel audio amplifier board है दोस्तों, तो इसलिए जो है दोस्तों यहाँ पर सिर्फ एक ही स्पीकर यहाँ पर कनेक्ट होगा। तो दोस्तों इसको subwoofer Amplifier बनाने के लिए दोस्तों हमको जो है और एक बोर्ड की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि दोस्तों यहाँ पर कुछ इस प्रकार से मैंने ले लिया है। तो देख सकते हैं दोस्तों ये low pass filter board है, जो कि दोस्तों ये जो फ्रिक्वेंसी को लो में कन्वर्ट करता है, जिससे जो हमारा यहाँ पर सिग्नल जो निकलेगा ऑडियो आउटपुट का वो जो है एकदम हेवी बेस में निकलेगा। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर भी जो है इस प्रकार से दो पोटेंशियोमीटर यहाँ पर लगे हुए हैं। तो एक जो है यहाँ पर फ्रिक्वेंसी एडजस्टमेंट के लिए, ये देखिए दोस्तों, और एक जो है यहाँ से इसका वॉल्यूम कंट्रोल हो जाएगा। और देखिए दोस्तों यहाँ पर जो है इसको हम 12 वोल्ट सप्लाई देंगे कुछ इस तरीके से। और देखिए दोस्तों यहाँ पर जो है कुछ इस प्रकार से कनेक्शन के लिए कुछ यहाँ पर दो हमको होल्स दिख रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर इन लिखा हुआ है। तो दोस्तों यहाँ से जो है ऑडियो इनपुट होगा। तो दोस्तों यहाँ पर जो है सिर्फ ऑडियो इनपुट के लिए सिर्फ दो ही पॉइंट्स हमको दिख रहे हैं, ये देखिए दोस्तों कुछ इस प्रकार से। तो दोस्तों यहाँ पर जो है सिर्फ हमें एक चैनल का इनपुट हम दे सकते हैं। और देखिए दोस्तों यहाँ पर दो और यहाँ पर आउटपुट के लिए इस प्रकार से दो पॉइंट्स हमको देखने को मिल रहे हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आउट लिखा हुआ है, तो यहाँ से हम ऑडियो आउटपुट लेंगे। तो दोस्तों इसके बारे में भी जो है डिटेल्स में मैंने ऑलरेडी चैनल पर वीडियो डाला हुआ है। अगर दोस्तों आपको और भी डिटेल्स में जानना है तो दोस्तों आप वो वीडियो देख सकते हैं, उसका लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, साथ ही साथ ऊपर आई बटन में आपको इसका वीडियो मिल जाएगा। तो दोस्तों अभी हम जो है इस वाले बोर्ड का कनेक्शन हम इस वाले बोर्ड के साथ में करने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले जो है यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर जो इसका इनपुट वाला साइन है, तो दोस्तों यहाँ पर हम ऑडियो इनपुट का वायर से भी कनेक्ट करेंगे। तो दोस्तों ऑडियो इनपुट यहाँ पर देने के लिए यहाँ पर जो है मैंने इस प्रकार से मैंने एक ब्लूटूथ पैनल का यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर जो है तीन वायर्स हमको देखने को मिल रहे हैं। तो दोस्तों इसका जो बीच वाला वायर है ये ग्राउंड वाला वायर है और यहाँ से जो है लेफ्ट राइट दो वायर्स है। तो दोस्तों इन दोनों में से किसी भी एक वायर को हम यहाँ पर कनेक्ट करेंगे, क्योंकि दोस्तों इस वाले बोर्ड में जो है सिर्फ दो ही वायर का यहाँ पर कनेक्शन अभी हमने देखा हुआ था। तो सिंपल जो है दोस्तों यहाँ पर जो है हम कुछ इस प्रकार से इन दो वायर को यहाँ पर लगा लेंगे और यहाँ पर हम इसको सॉल्डर कर लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर जो अभी मैंने दो वायर यहाँ पर सॉल्डर कर लिए है। तो दोस्तों अभी जो है यहाँ पर से जो ऑडियो आउटपुट निकलेगा देख सकते हैं दोस्तों, तो यहाँ से जो है हमको और दो वायर्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने जो है और दो यहाँ पर एक्स्ट्रा वायर ले लिए है। तो दोस्तों इन दो वायर को भी जो है दोस्तों यहाँ पर अभी हम कुछ इस प्रकार से इन जगह पर लगा लेंगे और इसको भी यहाँ पर हम सॉल्डर कर लेंगे। तो दो, दोस्तों यहाँ पर जो अभी हमने वायर सॉल्डर कर लिए। तो इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर हमको इसको बारह वोल्ट सप्लाई देने के लिए भी दो वायर्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो दोस्तों यहाँ पर भी जो है मैंने कुछ इस प्रकार से और दो वायर्स यहाँ पर ले लिए। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ऑलरेडी जो है यहाँ पर ब्रिज रेक्टिफायर यहाँ पर लगा हुआ है। तो देख सकते हैं दोस्तों कुछ इस प्रकार से यहाँ पर जो है ऑटोमेटिकली यहाँ पर डीसी कन्वर्ट हो जाएगा। यहाँ से जो यहाँ पर अठहत्तर बारह यहाँ पर वोल्टेज रेगुलेटर आईसी भी यहाँ पर लगा हुआ है। तो दोस्तों इसके थ्रू जो है यहाँ से ऑलरेडी जो है यहाँ पर एसी सप्लाई भी अगर हम देंगे तो यहाँ से जो है ये डीसी कर कर इसको डीसी वोल्टेज प्रोवाइड करेगा। तो दोस्तों यहाँ पर जो है हमें प्लस माइनस की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि दोस्तों ये एसी इनपुट का यहाँ पर ये कनेक्शन दिया गया है, क्योंकि दोस्तों इसमें इनबिल्ट जो है ब्रिज रेक्टिफायर यहाँ पर दिया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है हम यहाँ पर इन दो वायर को अभी वायर से ऑर्डर कर लेते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों इस वाले बोर्ड का भी यहाँ पर सारा कुछ वायर हमने उस ऑर्डर कर लिया है। तो इसके बाद देखिए दोस्तों जैसे कि यहाँ पर हमने इसको पावर सप्लाई के लिए दो वायर निकाले हुए थे, तो दोस्तों इन दो वायर को और यहाँ पर मैंने और दो पावर सप्लाई के लिए यहाँ पर इस प्रकार से और दो वायर्स यहाँ पर ले लिए। तो दोस्तों इन दो वायर्स को जो है हम यहाँ पर देख सकते हैं जहाँ पर ये वीसीसी यहाँ पर लिखा हुआ है। तो दोस्तों इस जगह पर हम इन वायर को अभी यहाँ पर कनेक्ट करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर जो है इसको हम बारह वोल्ट डीसी सप्लाई देने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो है सिंपल हम यहाँ पर जो है नेगेटिव के साइन पर ब्लैक वायर और पॉजिटिव के साइन पर यहाँ पर रेड वायर यहाँ पर कनेक्ट करेंगे।
तो देखिए दोस्तों यहाँ पर जो इतना कनेक्शन अभी कंप्लीट हो चुका है। तो दोस्तों इसके बाद हम यहाँ पर स्पीकर का कनेक्शन करने वाले हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर जो मैंने एट इंच का एक हंड्रेड वाट का एक वूफर ले लिया है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है हम इस स्पीकर को अभी यहाँ पर कनेक्ट करेंगे। तो दोस्तों जैसा कि हम देख पा रहे हैं, तो दोस्तों यहाँ पर देखिए आउटपुट का यहाँ पर हमको साइन देखने को मिला है। तो दोस्तों इस जगह पर हम जो है स्पीकर के दो वायर यहाँ पर अभी कनेक्ट करेंगे। तो दोस्तों इतना कुछ कनेक्शन अभी कंप्लीट हो चुका है। ये देखिए दोस्तों यहाँ पर जो दो वायर्स अभी बचे हुए जहाँ से हमने इसको बारह वोल्ट सप्लाई के लिए निकाले हुए थे। तो दोस्तों यहाँ से हम इसको बारह वोल्ट सप्लाई देंगे। और दोस्तों यहाँ पर जो है हम इसको, जैसा कि हमने ब्लूटूथ पैनल के लिए इसको वायर्स कनेक्ट किया था, तो इसको जो है यहाँ पर ऑडियो आउटपुट की जगह पर इसको यहाँ पर कनेक्ट करेंगे। और इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर हम इसको बैटरी से चलाने वाले हैं, जो कि दोस्तों यहाँ पर मैंने अठारह छः सौ पचास बैटरी का यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो है फाइव वोल्ट का कोई भी यहाँ पर आउटपुट हमको देखने को नहीं मिल रहा है। और दोस्तों यहाँ पर जो है फाइव वोल्ट आउटपुट लेने के लिए हमको जो है एक्स्ट्रा यहाँ पर अठहत्तर जीरो पाँच वोल्टेज रेगुलेटर आईसी की ज़रूरत पड़ेगी। तो दोस्तों उसका कनेक्शन करने के लिए वीडियो जो है काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो दोस्तों इसलिए जो है मैं यहाँ पर इस बैटरी से आपको यहाँ पर इसको टेस्टिंग लेकर दिखा दूँगा। और दोस्तों इसको जो है अभी यहाँ पावर सप्लाई देने के लिए कुछ इस प्रकार से मैं यहाँ पर एक ट्रांसफार्मर का यूज़ कर रहा हूँ, जो कि दोस्तों ये बारह वोल्ट का ट्रांसफार्मर है, वो फाइव एम्पेयर का इसका आउटपुट है। तो दोस्तों इसको हम यहाँ पर चलाने वाले। तो दोस्तों अभी जो है हम यहाँ पर इसको यहाँ पर कनेक्ट कर लेते हैं। इस तरह से मैंने क्रोकोडाइल क्लिप लगाए हुए थे। तो दोस्तों यहाँ पर जो है इसको पॉजिटिव नेगेटिव के साइन देखकर हम इसको यहाँ पर कनेक्ट करेंगे, क्योंकि दोस्तों ये Dual Power Supply का यहाँ पर ब्रिज रेक्टिफायर मैंने बनाया हुआ है। तो दोस्तों इसमें जो है पॉजिटिव नेगेटिव और ग्राउंड ऐसे तीन टाइप के यहाँ पर कनेक्शन निकलते हैं। अगर दोस्तों आपको ये Dual Power Supply रेक्टिफायर अगर नहीं पता होगा तो दोस्तों उसको देख लीजिए, उसका जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में और साथ ही साथ ऊपर आई बटन में आपको इसका वीडियो मिल जाएगा। तो दोस्तों अभी मैंने सारा कुछ कनेक्शन कंप्लीट कर लिया है। तो दोस्तों अभी जो है हम इसको सारा कुछ सेटअप जो अच्छे तरीके से रख लेते और इसके बाद इसका हम प्रॉपर टेस्टिंग लेंगे। तो दोस्तों सारा कुछ सेटअप यहाँ पर मैंने ऑलरेडी अभी लगाया हुआ है। तो दोस्तों अभी हम इसको बैटरी कनेक्ट करेंगे और एक बार ब्लूटूथ पैनल को अभी ऑन कर लेते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों ब्लूटूथ पैनल अभी ऑन हो चुका है। इसके बाद हम इसका ट्रांसफार्मर का पावर सप्लाई ऑन कर लेते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर जो है हमने जो low pass filter यहाँ पर बोर्ड बटाया हुआ था, तो उसमें जो दोस्तों यहाँ पर कुछ इस तरीके से एलईडी यहाँ पर लग चुकी है। तो दोस्तों अभी हम जो है यहाँ पर इस वाले एम्पलीफायर मॉडल से इसका वॉल्यूम फुल करने की कोशिश करते हैं। और इसके बाद देखिए दोस्तों अभी हम यहाँ पर इसका फ्रीक्वेंसी जो है लो कर लेंगे। और इसके बाद देखिए दोस्तों हम इसका वॉल्यूम थोड़ा सा बढ़ाएंगे।
तो दोस्तों यहाँ पर जो है वॉइस काफ़ी डाउन आ रहा है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो है इसका वॉल्यूम ब्लूटूथ पैनल से काफ़ी कम हो चुका था। तो देखिए दोस्तों इसको अभी हम फुल कर लेते हैं। तो देख सकते तो देख सकते हैं दोस्तों कुछ इस तरीके से हमने यहाँ पर low pass filter board का जो यूज़ कर कर यहाँ पर हमने एक subwoofer Amplifier बनाया हुआ है। तो दोस्तों ये हंड्रेड वाट का amplifier board है। तो दोस्तों साथ ही साथ देखिए हमको जो यहाँ पर इसका पंच भी काफ़ी हेवी हमको देखने को मिल जाता है। ये देखिए दोस्तों। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से हम यहाँ पर इस low pass filter board से जो है दोस्तों subwoofer Amplifier बना सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताना। और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगली किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जो है गुड बाय।